हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो आज से हम लोग क्लास सिक्स की NCERT की बुक को पढ़ेंगे। ये क्लास सिक्स की साइंस की NCERT की बुक है और इसको कंप्लीट करने के बाद क्लास सेवेंथ की बुक और उसके बाद क्लास एट्थ की बुक को कंप्लीट पढ़ेंगे, क्योंकि CTET EXAM में इससे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। आज क्लास सिक्स की बुक का पहला लेसन है भोजन के घटक। तो भोजन के घटकों के बारे में जानेंगे। इस लेसन में विटामिन, प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट्स, इन सब के बारे में जानेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो आपको कंटिन्यू मिलेगी। इसके अलावा एसएसटी की भी मिलेगी, ईवीएस की भी, NCERT की जो वीडियो है उसमें क्लास फोर्थ और फिफ्थ में जो बुक चलती है ईवीएस की, तो उससे ईवीएस को कंप्लीट करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। तो लिखा है, पिछली कक्षाओं में हमने उन खाद्य पदार्थों की सूची बनाई थी जिन्हें हम खाते हैं। भारत के विभिन्न भागों में खाए जाने वाले भिन्न भिन्न व्यंजनों के बारे में भी हमने बताया था तथा इन्हें मानचित्र में अंकित किया था। इस प्रकार के भोजन में चपाती, दाल और बैंगन का भरता हो सकता है, तो दूसरे में चावल, सांभर तथा भिंडी हो सकती है। यानी भारत के जितने भी राज्य हैं तो उनमें अलग-अलग प्रकार का भोजन खाया जाता है, तो इसी के बारे में बात हो रही है। इसके अतिरिक्त अन्य भोजन में अप्पम, मछली तथा सब्जियां भी हो सकती हैं। दाल या मांस का कोई व्यंजन तथा सब्जी भी हो सकती है। इसमें दही, मट्ठा, अचार भी शामिल हो सकते हैं। इस तरह के आहार के कुछ उदाहरण सारणी में दिए गए हैं। तो इस सारणी की बात हो रही है, जैसे पंजाब में मक्के की रोटी खाई जाती है, ये अन्न का व्यंजन है। दाल और मांस का व्यंजन क्या है? राजमा। सब्जियों में सरसों का साग खाया जाता है और अन्य व्यंजन में दही और घी खाया जाता है। ऐसे ही आंध्र प्रदेश में अन्न का व्यंजन चावल खाया जाता है। दाल या मांस का व्यंजन जो है वह अरहर की दाल तथा रसम, जिसे चारू कहते हैं, वो खाया जाता है। सब्जियों में कुंदरू खाई जाती है और अन्य व्यंजन में मट्ठा, घी, अचार भी खाया जाता है। ऐसे ही गुजरात में ढोकला खाया जाता है, बिहार में लिट्टी चोखा खाया जाता है। तो प्रत्येक राज्य का अपना अपना प्रसिद्ध व्यंजन है जिसको वहाँ के लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। अब लिखा है विभिन्न प्रकार के खाद्य पदार्थों में क्या होता है, यानी जो खाद्य पदार्थ होते हैं तो इनमें क्या होता है इसके बारे में लिखा है। लिखा है हम जानते हैं कि प्रत्येक व्यंजन एक या एक से अधिक प्रकार की कच्ची सामग्री से बना होता है। यानी कि जो व्यंजन हम लोग बनाते हैं तो उसको बनाने के लिए कच्ची सामग्री का प्रयोग किया जाता है और वह हमें कहाँ से मिलती है? वह हमें पेड़ पौधों से मिलती है।
और जंतुओं से भी मिलती हैं। यहाँ लिखा भी है कि जो हमें पादपों या जंतुओं से मिलते हैं। इस कच्ची सामग्री के संघटक क्या हैं? इस कच्ची सामग्री में हमारे शरीर के लिए कुछ आवश्यक घटक होते हैं, यानी जो कच्ची सामग्री होती है तो उसमें आवश्यक घटक होते हैं जो शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा आवश्यक हैं। तो इन घटकों में क्या-क्या होता है? कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, वसा होता है, विटामिन होता है तथा खनिज लवण होते हैं। तो ये जो घटक होते हैं इनको पोषक कहते हैं और मुख्य पोषक हैं कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज लवण। इसके अतिरिक्त और क्या-क्या हमारे शरीर के लिए आवश्यक है? तो हमारे भोजन में रुक्षांश होना चाहिए और जल भी शामिल है क्योंकि ये शरीर के लिए आवश्यक है। तो मुख्य पोषक घटक कौन-कौन से हो गए, इनको याद रखिए, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन तथा खनिज। आगे लिखा है, क्या सभी का खाद्य पदार्थों में ये सभी पोषक उपलब्ध होते हैं? कुछ साधारण विधियों से हम यह जान सकते हैं कि कच्ची सामग्री या पके हुए भोजन में कौन सा एक या अधिक पोषक उपस्थित है। कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा के परीक्षण अन्य पोषकों के परीक्षणों की अपेक्षा सरल हैं। आइए इन परीक्षणों को करके प्रेक्षणों को सारणी में लिखें। तो सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट का परीक्षण लिखा है और कार्बोहाइड्रेट जो है कई प्रकार के होते हैं, लेकिन भोजन में जो मुख्य कार्बोहाइड्रेट है वह मंड और शर्करा के रूप में होते हैं। तो यहाँ पर मंड का परीक्षण लिखा हुआ है, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं क्योंकि प्रश्न इससे बन जाता है। तो लिखा है परीक्षण के लिए क्या चाहिए, खाद्य पदार्थ या कच्ची सामग्री की अल्प मात्रा लेनी है और इसमें क्या करना है, तनु आयोडीन विलयन की दो या तीन बूंदें डालनी है और खाद्य पदार्थ का जो रंग है वह परिवर्तित हो जाएगा। तो यह रंग यदि नीला या काला हो जाता है तो यह क्या दर्शाता है कि खाद्य पदार्थ में मंड की उपस्थिति है। यानी तनु आयोडीन विलयन की जब बूंदें किसी खाद्य पदार्थ पर डालें और वह काला या नीला हो जाए तो यह दर्शाता है कि इसमें मंड उपस्थित है। ये तो हो गया मंड का परीक्षण। अब लिखा है प्रोटीन का परीक्षण। तो प्रोटीन का परीक्षण किस तरीके से करना है, तो इसके लिए क्या करना होगा कि प्रोटीन के परीक्षण के लिए किसी खाद्य पदार्थ की थोड़ी मात्रा लीजिए। जिस खाद्य पदार्थ का परीक्षण करना है, यदि वह ठोस है तो पहले उसका पेस्ट अथवा चूर्ण बनाने की आवश्यकता होती है। खाद्य पदार्थ की थोड़ी मात्रा को पीस कर या मसल कर उसके चूर्ण को एक साफ परख नली में डाल दें और 10 बूंद डालकर उसे अच्छी तरह से हिलाएं। अब ड्रॉपर की सहायता से परख नली में दो बूंद कॉपर सल्फेट का विलयन तथा 10 बूंद कास्टिक सोडा का विलयन डालिए। अच्छी तरह हिलाकर कुछ मिनट के लिए परख नली को रख दीजिए। आपने क्या देखा? क्या परख नली का पदार्थ का रंग बैंगनी रंग का हो गया? बैंगनी रंग खाद्य पदार्थ में प्रोटीन की उपस्थिति को दर्शाता है। यानी क्या करना है कि प्रोटीन परीक्षण के लिए जो खाद्य पदार्थ है, यदि वह ठोस है तो उसको पीस लेना है और पीसने के बाद उसका चूर्ण बना लेना है और उस चूर्ण को क्या करना है, एक परख नली में डालना है। अब उस परख नली में ड्रॉपर की सहायता से दो बूंद कॉपर सल्फेट का विलयन तथा 10 बूंद कास्टिक सोडा का विलयन डालना है, यानी दो बूंद कॉपर सल्फेट और 10 बूंद कास्टिक सोडा विलयन। अब परख नली को अच्छी तरह हिलाकर कुछ देर के लिए रख देना है। यदि उसका जो परख नली में जो पदार्थ था यदि वह बैंगनी रंग का हो जाता है तो यह दर्शाता है कि उसमें प्रोटीन उपस्थित है। तो ये प्रोटीन का परीक्षण है। अब लिखा है वसा का परीक्षण। तो वसा के परीक्षण में क्या करना है? तो वसा के परीक्षण में खाद्य पदार्थ की अल्प मात्रा लेनी है और इसे कागज के टुकड़े में लपेट कर कूटना है, किसी वजनदार चीज से उसको कूटना है। ध्यान ये रखना है कि कागज जो है वह फटे ना। अब क्या करना है, कागज को सीधा कीजिए और ध्यानपूर्वक इसे देखना है क्या इस पर तेल के धब्बे हैं। यदि तेल के धब्बे दिखाई देते हैं तो यह दर्शाता है कि उस खाद्य पदार्थ में वसा की उपस्थिति है। तो यदि कोई भी खाद्य पदार्थ हमने लिया और कागज पर रखकर कागज पे कागज में रखा और ऊपर से कागज उस पर लपेट दिया और उसे वजनदार चीज से उसको कूटना है, यदि कागज पर तेल के धब्बे आ जाएं तो आप समझ लीजिए कि इसमें वसा उपस्थित है। तो ये है वसा का परीक्षण। तो मंड, प्रोटीन और वसा के परीक्षण को पढ़ लिया। अब लिखा है विभिन्न पोषक हमारे शरीर के लिए क्या करते हैं, यानी जो पोषक हैं वो हमारे शरीर के लिए क्या करते हैं इस बारे में लिखा है। तो चलिए पढ़ लेते हैं। कार्बोहाइड्रेट मुख्य रूप से हमारे शरीर को ऊर्जा प्रदान करते हैं। वसा से भी ऊर्जा मिलती है। वास्तविकता यह है कि कार्बोहाइड्रेट की तुलना में वसा की समान मात्रा से हमें अधिक ऊर्जा प्राप्त होती है।
वसा और कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन को ऊर्जा देने वाला भोजन भी कहते हैं। यानी कि जिस भी भोजन में कार्बोहाइड्रेट्स और वसा उपस्थित होते हैं तो ऐसा भोजन हमें ऊर्जा प्रदान करता है। अब यहाँ पर कुछ कार्बोहाइड्रेट के कुछ स्रोत लिखे हुए हैं, तो इनको याद रखिए या कहीं पर नोट कर लीजिए। तो कौन-कौन से स्रोत हैं कार्बोहाइड्रेट के? शकरकंदी, आलू है, गन्ना, पपीता, तरबूज, आम, मक्का, चावल, बाजरा, गेहूं। तो इन सभी में कार्बोहाइड्रेट्स पाया जाता है। ये हैं वसा के स्रोत, और वसा के स्रोत में ये जो है ये होते हैं पादपों से प्राप्त यानी पेड़ पौधों से प्राप्त, और ये होते हैं जंतुओं से प्राप्त। तो पादपों से क्या-क्या प्राप्त होता है जिनमें वसा होती है? गिरी है, तिल, तिल के लड्डू बनाए जाते हैं, मूंगफली, सूरजमुखी का तेल, सरसों का तेल, नारियल का तेल और सोयाबीन का तेल। तो इनमें वसा होती है और ये पादपों से यानी पेड़ पौधों से प्राप्त होते हैं। अब ये कुछ स्रोत हैं जो जंतुओं से प्राप्त होते हैं। तो कौन-कौन से हैं? मांस है, घी है, दूध है, मक्खन है, अंडे हैं, क्रीम है और मछली। तो इनमें भी पर्याप्त मात्रा में वसा पाई जाती है, लेकिन इनका जो स्रोत है वह जंतु हैं। तो दोनों को याद रखना है, पादप स्रोत भी और जंतु स्रोत भी। अब ये प्रोटीन के कुछ स्रोत हैं, तो प्रोटीन भी दो स्रोतों से प्राप्त होता है, एक पादप स्रोत से और दूसरा जंतुओं के स्रोत से। तो ये पादप स्रोत से प्राप्त होने वाले प्रोटीन के स्रोत हैं। कौन-कौन से हैं? चना है, मूंग है, तुअर दाल है, राजमा है, सोयाबीन है और मटर है। तो इन सभी में पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। और जंतुओं वाले स्रोत कौन-कौन से हैं? मांस है, मछली है, पनीर है, अंडे हैं और दूध है। तो इनमें भी प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। अब लिखा है कि प्रोटीन की आवश्यकता क्यों होती है, तो चलिए पढ़ लेते हैं। प्रोटीन की आवश्यकता शरीर की वृद्धि तथा स्वस्थ रहने के लिए होती है। प्रोटीन युक्त भोजन को प्रायः शरीर वर्धक भोजन कहते हैं। ये बात याद रखनी है, शरीर वर्धक भोजन कौन सा होता है? प्रोटीन युक्त भोजन। आगे लिखा है विटामिन रोगों से हमारे शरीर की रक्षा करते हैं। विटामिन हमारी आंख, अस्थियों, दांत और मसूड़ों को स्वस्थ रखने में भी सहायता करते हैं। तो ये प्रश्न पूछा जाता है कि विटामिन जो है उनका कार्य क्या है, तो ये रोगों से हमारी रक्षा करते हैं।
आगे लिखा है विटामिन के प्रकार के बारे में। तो विटामिन कई प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से हैं? विटामिन ए है, विटामिन बी है, vitamin C, vitamin D, vitamin E और विटामिन के। विटामिनों के एक समूह को विटामिन बी कॉम्प्लेक्स कहते हैं। हमारे शरीर को सभी प्रकार के विटामिनों की अल्प मात्रा में आवश्यकता होती है, यानी विटामिन जो है ये अधिक मात्रा में नहीं लिए जाते, इनकी आवश्यकता अल्प मात्रा में होती है। विटामिन ए जो है हमारी त्वचा तथा आंखों को स्वस्थ रखता है। विटामिन सी बहुत से रोगों से लड़ने में हमारी मदद करता है। विटामिन डी हमारी अस्थियों और दांतों के लिए कैल्शियम का उपयोग करने में हमारी सहायता करते हैं। विभिन्न विटामिनों से भरपूर भोजन चित्र में दिखाए गए हैं। तो चलिए विटामिन किस किस में पाया जाता है यहाँ पर लिखा हुआ है। तो विटामिन ए के स्रोत कौन-कौन से हैं? तो विटामिन ए पाया जाता है आम में, मछली के तेल में, दूध में, पपीते में और गाजर में। विटामिन ए की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है। तो विटामिन ए की कमी अगर यदि किसी को होती है तो उसे इन चीज़ों का सेवन करना चाहिए, तो उसकी ये कमी जो है वह दूर हो जाएगी। विटामिन बी के स्रोत कौन-कौन से हैं? यकृत है, गेहूं है और चावल है। तो इनमें विटामिन बी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। विटामिन सी के कुछ स्रोत हैं। तो विटामिन सी के लिए आप याद रखिए जितने भी खट्टे फल होते हैं उन सभी में विटामिन सी पाया जाता है। अब खट्टे फल कौन-कौन से हैं? संतरा है, टमाटर है, नींबू है, आंवला है, अमरूद है, लेकिन मिर्च को याद रखना है, इसमें पर्याप्त मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है और खट्टे फलों में सभी में विटामिन सी पाया जाता है। अब विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। ये विटामिन डी के कुछ स्रोत छपे हुए हैं। तो यहाँ पर विटामिन डी के स्रोत हैं अंडे, मछली, मक्खन और दूध। इसके अलावा विटामिन डी सूर्य के प्रकाश में भी पाया जाता है। विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स रोग हो जाता है। तो विटामिन के सभी स्रोत के बारे में जान लिया और विटामिन की कमी से जो रोग हो जाते हैं उनके बारे में भी जान लिया। विटामिन के और है तो विटामिन के की कमी से हीमोफीलिया रोग हो जाता है, यानी इससे रक्त का थक्का नहीं जमता और ये विटामिन जो है हरे पत्तेदार सब्जियों में पाया जाता है, ये भी याद रखना है। तो सभी विटामिन के बारे में जान लिया। विटामिन के हरे पत्तेदार सब्जियों में, सोयाबीन, कैनो, कैनोला ऑयल में पाया जाता है।
विटामिन डी के बारे में यहाँ लिखा भी है कि हमारा शरीर भी सूर्य की प्रकाश की उपस्थिति उपस्थिति से विटामिन डी बनाता है। इन दिनों कोई भी सूर्य के प्रकाश में रह नहीं रह पाता, जिससे लोगों में इसकी कमी हो जाती है, क्योंकि इस बिजी लाइफ में लोगों को टाइम नहीं मिलता है सूर्य के प्रकाश में बैठने का, इसलिए लोगों को विटामिन डी की कमी हो जाती है। अब आयोडीन के जो कुछ स्रोत हैं उनके बारे में भी पढ़ लेते हैं। तो आयोडीन के स्रोत हैं पालक, अदरक, मछली। फास्फोरस के कुछ स्रोत यहाँ पर लिखे हुए हैं, क्या क्या है? केला है, चावल है, गेहूं है और दूध है। तो इनमें फास्फोरस पाया जाता है। ये सभी खनिज लवण हैं, तो इन इनकी जो है शरीर को आवश्यकता होती है अल्प मात्रा में। तो यहाँ पर लिखा भी है कि हमारे शरीर को खनिज लवणों की आवश्यकता अल्प मात्रा में होती है। शरीर के उचित विकास तथा अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रत्येक खनिज लवण आवश्यक है। विभिन्न खनिज लवणों के कुछ स्रोतों को दर्शाया गया है। तो ये खनिज लवण हैं, तो ये आयोडीन के स्रोत हैं, ये फास्फोरस के, लौह के कुछ स्रोत कौन-कौन से हैं? अमरूद है, सेब है, पालक है, यकृत है। तो इनमें आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। कैल्शियम के स्रोत कौन-कौन से हैं? तो कैल्शियम के स्रोत हैं दूध और अंडे। आगे लिखा हुआ है, अधिकांश खाद्य पदार्थों में एक से अधिक पोषक होते हैं। आपने सारणी में प्रेक्षणों को लिखते समय इस बात को अवश्य देखा होगा, यानी कुछ खाद्य पदार्थ ऐसे होते हैं जिनमें एक से अधिक पोषक पाए जाते हैं। आगे लिखा है, फिर भी किसी कच्ची सामग्री में एक निश्चित पोषक की मात्रा दूसरे पोषकों की मात्रा से अधिक हो सकती है। उदाहरणतः चावल में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा दूसरे पोषकों से अधिक होती है। इस आधार पर हम यह कह सकते हैं कि चावल कार्बोहाइड्रेट समृद्ध भोजन है, यानी चावल में जो है कार्बोहाइड्रेट समृद्ध मात्रा में यानी पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। आगे लिखा है, इन पोषकों के अलावा हमारे शरीर को आहारी रेशों तथा जल की भी आवश्यकता होती है। आहारी रेशे जिन्हें रुक्षांश कहते हैं, लिखा भी है आगे, आहारी रेशे रुक्षांश के नाम से भी जाने जाते हैं। हमारे खाने में रुक्षांश की पूर्ति मुख्यतः पादप उत्पादों से होती है। कौन कौन से हैं रुक्षांश के स्रोत? साबुत खाद्यान्न, दाल, आलू, ताजे फल और सब्जियां। रुक्षांश हमारे शरीर को कोई पोषक प्रदान नहीं करते, फिर भी यह भोजन का आवश्यक अवयव है। इसका और इसका आयतन बढ़ा देते हैं। रुक्षांश बिना पचे भोजन को बाहर निकालने में हमारी सहायता करते हैं। यानी कि रुक्षांश जो है इनमें कोई अवयव नहीं पाया जाता है जो शरीर के लिए आवश्यक हो, लेकिन फिर भी ये भोजन के लिए आवश्यक होते हैं। भोजन में इनका रहना बहुत ही आवश्यक है क्योंकि ये भोजन का आयतन बढ़ा देते हैं और इनका मुख्य कार्य है कि जो बिना पचा भोजन है वह शरीर से बाहर निकालने में ये शरीर की सहायता करते हैं। तो रुक्षांश का यही मुख्य कार्य है। आगे लिखा है, जल भोजन में उपस्थित पोषकों को अवशोषित करने में हमारे शरीर की सहायता करते हैं। यह कुछ अवशिष्ट पदार्थों जैसे कि मूत्र तथा पसीने को शरीर से बाहर निकालने में सहायता करते हैं। सामान्यतः हमारे शरीर को जितने जल की आवश्यकता होती है वह हमें उन वस्तुओं से प्राप्त होता है जिन्हें हम द्रव रूप में लेते हैं। यानी कि शरीर को जल की आवश्यकता होती है तो जो द्रव रूप में हम पदार्थ लेते हैं उनसे जल की पूर्ति होती है, जैसे जूस होता है, दूध होता है, चाय होती है। इसके अलावा भी जो फल होते हैं, रस रसीले फल, उनसे भी जल की पूर्ति होती है। अब पढ़ेंगे संतुलित आहार के बारे में। तो इससे एक प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो चलिए इसको पढ़ लेते हैं। संतुलित आहार किसे कहते हैं? तो लिखा है, सामान्यतः पूरे दिन में जो कुछ भी हम खाते हैं उसे आहार कहते हैं। हमारे शरीर की वृद्धि और अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए हमारे आहार में वे सभी पोषक तत्व उचित मात्रा में होने चाहिए जिनकी हमारे शरीर को आवश्यकता है। कोई भी पोषक तत्व न आवश्यकता से अधिक हो और न ही कम। हमारे आहार में पर्याप्त मात्रा में रुक्षांश तथा जल भी होना चाहिए। इस प्रकार के आहार को संतुलित आहार कहते हैं। यानी कि जो भोजन हम लोग ग्रहण करते हैं तो उसमें जो भी पोषक तत्व हैं वह ना तो आवश्यकता से कम हो और ना ही आवश्यकता आवश्यकता से अधिक हो, और उनमें पर्याप्त मात्रा में जल भी हो और रुक्षांश भी हो, तो ऐसा आहार कहलाता है संतुलित आहार। आगे लिखा हुआ है, दालें, मूंगफली, सोयाबीन, अंकुरित बीज, किण्वित भोजन, आटे का मिश्रण, केला, पालक, सत्तू, गुड़, उपलब्ध सब्जियां तथा इसी प्रकार के अन्य भोजन कई पोषक उपलब्ध कराते हैं। इसलिए कोई व्यक्ति अल्प व्यय में भी संतुलित आहार खा सकता है। उचित प्रकार का भोजन कर, करना ही पर्याप्त नहीं है, इसे उचित तरीके से पकाना भी चाहिए। यानी कि भोजन उचित तरीके से तो करना आवश्यक है, लेकिन भोजन उचित तरीके से पका हुआ भी होना चाहिए ताकि इसके पोषक तत्व नष्ट ना हो। क्या आप जानते हैं कि पकाते समय कुछ पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं? छिलका उतार कर यदि सब्जियों और फलों को धोया जाता है तो यह संभव है कि उनके कुछ विटामिन नष्ट हो जाएं। यानी कि कुछ सब्जियां होती हैं जिन्हें छिलके उतार कर नहीं धोया जाता, उनको पहले ही धो लिया जाता है, उसके बाद उन्हें काटा जाता है। जबकि कुछ सब्जियां ऐसी होती हैं जिन्हें पहले काट लिया जाता है फिर धोया जाता है। तो ऐसा इसलिए किया जाता है कि उनके विटामिन्स जो हैं वो नष्ट ना हो। आगे लिखा है, सब्जियों और फलों की त्वचा में कई महत्वपूर्ण विटामिन और खनिज लवण होते हैं। चावल और दालों को बार बार धोने से उनमें उपस्थित विटामिन और कुछ खनिज लवण अलग हो जाते हैं। आगे लिखा हुआ है, हम सभी जानते हैं कि पकाने से भोजन का स्वाद बढ़ता है तथा इसे पचाने में आसानी होती है। इसके साथ साथ पकाने में कुछ पोषक तत्वों की हानि भी हो सकती है। यदि भोजन पकाने में अत्यधिक जल का उपयोग किया जाता है और बाद में उसे फेंक दिया जाए तो कई लाभदायक प्रोटीन तथा खनिज लवणों की हानि हो जाती है। यानी कि जैसे कि हमने दाल बनानी बनानी है हमें, तो अगर उसमें अधिक पानी डाल दिया और अधिक बाद में दाल पकने के बाद उस पानी को निकाल दिया तो जो पोषक तत्व थे, प्रोटीन, खनिज लवण जो थे, तो उसमें पानी के साथ वो निकल जाते हैं। तो इसलिए खाना भी पर्याप्त जल के साथ ही पकाया जाता है ताकि उसके खनिज लवण प्रोटीन नष्ट ना। आगे लिखा हुआ है, पकाने में विटामिन सी आसानी से गर्मी से नष्ट हो जाता है। क्या यह उचित नहीं होगा कि हम अपने आहार में फल और कच्ची सब्जियों को सम्मिलित करें? यानी कि विटामिन सी होता है वो गर्मी में आसानी से नष्ट होता है, इसलिए कुछ फलों और कच्ची सब्जियों को खाने में सम्मिलित करना चाहिए ताकि उनके जो पोषक तत्व हैं उसमें बने रहें। आगे लिख, लिखा हुआ है, हर समय वसायुक्त खाना ही सर्वोत्तम भोजन है। बूझो ने सोचा कि हर समय वसायुक्त भोजन खाना ही सर्वोत्तम भोजन है। एक कटोरी कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन की अपेक्षा एक कटोरी वसायुक्त भोजन अधिक ऊर्जा देगा। क्या ऐसा नहीं होता? अतः उसने तली हुई चीजें जैसे समोसा, पूड़ी, मलाई, रबड़ी, पेड़ा आदि प्रचुर वसायुक्त भोजन ही खाया और इसके अलावा कुछ नहीं खाया। तो एक प्रश्न पूछा जाता है कि दो लड़कियां हैं, उनमें से एक जो तले हुए चीज़ें हैं, समोसे, मलाई, ये सब खाना पसंद करती है और एक जो है वह, तो इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि मीरा और दिव्या दो छोटी लड़कियां हैं, ये प्रश्न पूछा गया है कई बार। मीरा को समोसा, कटलेट और ब्रेड खाने का शौक है, जबकि दिव्या को आयरन की कमी वाला खाना पसंद है। मीरा और दिव्या निम्न में से किस रोग से पीड़ित हो सकती हैं? तो इसी से जो ये पढ़ा है इसी से घुमा फिरा कर प्रश्न पूछा जाता है। तो जो कटलेट, समोसा ये सब खाती है उसे होगा मोटापा, और जो आयरन की कमी वाला खाना खाती है उसे होगा एनीमिया। तो इस तरीके से प्रश्न का उत्तर पूछा जाता है। तो इसलिए इनको पढ़ना आवश्यक है। आगे लिखा है, क्या आप सोचते हैं कि वह ठीक था? निसंदेह नहीं। इतना अधिक वसायुक्त भोजन खाना हमारे लिए बहुत हानिकारक हो सकता है। हमारे भोजन में वसा की मात्रा अत्यधिक मोटापे का कारण बनती है। यानी यदि हम अत्यधिक वसायुक्त भोजन खाएंगे तो हमारा शरीर जो है वह मोटापे का शिकार हो जाएगा। अब पढ़ते हैं अभावजन्य रोगों के बारे में। तो लिखा है, एक व्यक्ति खाने के लिए पर्याप्त भोजन पा रहा है, लेकिन कभी-कभी उसके भोजन में किसी विशेष पोषक की कमी हो जाती है। यदि यह कमी लंबी अवधि तक रहती है तो वह व्यक्ति उसके अभाव से ग्रसित हो सकता है। एक या अधिक पोषक तत्वों का अभाव हमारे शरीर में रोग अथवा विकृतियां उत्पन्न कर सकता है। वे रोग जो लंबी अवधि तक पोषकों के अभाव के कारण होते हैं उन्हें अभावजन्य रोग कहते हैं। यानी यदि हमारे भोजन में किसी पोषक तत्व की लंबे समय तक कमी बनी रहती है तो हमें उसके कारण अभावजन्य रोग हो जाता है। आगे लिखा हुआ है, यदि कोई व्यक्ति अपने भोजन में पर्याप्त प्रोटीन नहीं ले रहा है तो उसे कुछ रोग हो सकते हैं, जैसे वृद्धि का अवरुद्ध होना, चेहरे पर सूजन, बालों के रंग का उड़ना, त्वचा की बीमारियां और पेचिश। यानी यदि किसी व्यक्ति के भोजन में प्रोटीन की कमी है तो उसको कौन-कौन से लक्षण उसमें दिखाई देंगे कि उसकी वृद्धि रुक जाएगी, उसके चेहरे पर सूजन बनी रहेगी, उसके बालों का रंग सफ़ेद होने लगेगा और उसे त्वचा संबंधी बीमारियां भी होने लगेंगी। तो इसका मतलब है कि उसके भोजन में प्रोटीन की कमी है। आगे लिखा है, यदि प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट दोनों ही किसी व्यक्ति के आहार से लंबे समय तक अनुपस्थित रहे तो उसकी वृद्धि पूरी तरह से अवरुद्ध हो जाएगी। ऐसा व्यक्ति दुबला पतला हो जाएगा और वह इतना दुर्बल हो जाएगा कि चलने में भी असमर्थ होगा। तो यदि प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स दोनों की कमी लंबे समय तक बनी रहे तो व्यक्ति जो है वह चलने फिरने में भी असमर्थ हो जाएगा। आगे लिखा है, विभिन्न विटामिनों और खनिज लवणों के अभाव से विभिन्न रोग अथवा विकृतियां हो सकती हैं। तो जो पोषक तत्व हैं यदि उनकी लंबे समय तक कमी बनी रहती है तो शरीर में अनेक बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। यही यहाँ पर समझाया जा रहा है। तो आज का ये लेसन यहीं पर समाप्त होता है। तो आज के लेसन में भोजन के घटकों के बारे में जाना, संतुलित आहार के बारे में जाना, भोजन में जो भी पोषक तत्व होते हैं उनके बारे में जाना, विटामिन की कमी से कौन-कौन से रोग हो जाते हैं, उनके क्या-क्या स्रोत हैं, खनिज लवण के क्या-क्या स्रोत हैं, इन सभी के बारे में इस लेसन से सीखा है। तो इससे एक या दो प्रश्न आपको मिलेंगे देखने के लिए। जैसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि प्रोटीन का स्रोत जो है बताना होगा आपको, चार ऑप्शन दिए जाएंगे। तो प्रोटीन किसमें किसमें पाया जाता है? राजमा में पाया जाता है, सोयाबीन में पाया जाता है, दालों में पाया जाता है, इन सभी में प्रोटीन पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, तो विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है और विटामिन सी खट्टे फलों में पाया जाता है और इसके अलावा हरी मिर्च में भी विटामिन सी पाया जाता है। तो ये सब कुछ बता दिया है, इस लेसन से कोई भी प्रश्न गलत नहीं होना चाहिए।
तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।